नमस्कार साथियों, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म career bnao में सबका स्वागत है। कैसे हो? उम्मीद है सब अच्छे ही होंगे। आज हम कैलकुलेशन के जितने भी कैलकुलेशन पर वीडियो लेके आ रहे हैं। क्यों लेके आ रहे हैं? बच्चों के बहुत कमेंट आ रहे थे सब। हमने पिछले जो एग्जाम दिए थे तो उसमें कैलकुलेशन में बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा था, वो रेलवे के एग्जाम हो एसएससी एग्जाम। एक बच्चा तो ये बोल रहा था कि सर कैलकुलेशन में मेरे दो पेपर में 10-12 क्वेश्चन छूट गए। एक बच्चे का पर्सनल मैसेज आया, बोलो सर कैलकुलेशन में इतना टाइम लग गया कि मेरा पूरा रीजनिंग का सेक्शन ही छूट गया। तो अब हम स्पीड बढ़ाने के लिए क्या कर रहे हैं, तो मैं इनके लिए स्पेशल कैलकुलेशन पर वीडियो लेके आ रहा हूँ। और कैलकुलेटर पर तो आपने थंबनेल में देख ही दिया होगा, आप यानी कैलकुलेटर बाय बाय, आप 90% कैलकुलेशन, सभी नहीं, आपको झूठ नहीं सकता, कई कहते हैं सभी क्वेश्चन कैलकुलेटर से फास्ट नहीं हुई, कोई बोल रहा है कि सभी कैलकुलेशन कैलकुलेटर से फास्ट नहीं हो पाएगी, वो सरासर झूठ बोल रहा है, कोई भी नहीं कर सकता। ठीक है, तो 90% कैलकुलेशन आपकी कैलकुलेटर से फास्ट हो जाएगी। ठीक है, थोड़ा आगे चलते हैं। अब क्या क्या चीज बढ़ाने वाला हूँ। पहला, एक वीडियो, कोई ये सोच के आए कि एक वीडियो से कैलकुलेशन बढ़िया हो जाएगी तो वो गलत सोच रहा है। इनके लिए आपको पूरी कैलकुलेशन सीखनी पड़ेगी और ये 30 प्लस एपिसोड आएंगे, जैसे स्क्वायर रूट अलग निकालना, क्यूब रूट है उनका अलग आएगा, ठीक है, दो अंकों की संख्या का गुणा अलग आएगा, तीन अंकों की संख्या का गुणा जल्दी जल्दी करेंगे अलग आएगा। तो 30 प्लस वीडियो बनाएंगे। दूसरा, आप 30-40 सेकंड वाली क्वेश्चन अभी देखना, इसी वीडियो में देखना, आप कैलकुलेटर ले लेना और घड़ी में चाहे ना आप अपने फोन में स्टॉप वॉच आता है लगा के देख लेना, स्टॉप वॉच इसी वीडियो में, वहां आगे बात नहीं कर, इसी वीडियो से स्टार्ट करना, आप टाइम लगा के देख लेना घड़ी में, 30-40 सेकंड वाली कैलकुलेशन हम कितने सेकंड में करेंगे, 30 सेकंड में। और ये क्यों लिखा है कैलकुलेटर बाय बाय, अभी देख लेना, जस्ट 1 मिनट बाद देखना, अभी तो मैं इंट्रो दे रहा हूँ, 1 मिनट बाद देखना कैलकुलेटर बाय, आपको इसी वीडियो से विश्वास होने लगेगा कि हम कैलकुलेटर से जल्दी कर पाएंगे। और अगला है कुछ कैलकुलेशन पेन फ्री मेथड। मैं करके बताऊं, पेन फ्री मेथड का मतलब कि थोड़ा बहुत लिखना पड़ता है, लेकिन ऐसी भी कैलकुलेशन आएगी 50% आप इमेज बनेगी, एक सेकंड भी नहीं लगेगी पूरी, यानी डाटा देखते दिमाग में इमेज बन जाएगी। तो बहुत सारी कैलकुलेशन आप कैलकुलेटर से भी आप फास्ट कर सकते हो। चलो आगे बढ़ते हैं। पहला एपिसोड है सेम एंड 10 रूल। ध्यान दीजिए, सेम एंड 10 रूल, इस ये कौन सा रूल है? सेम एंड 10 रूल, ये बहुत ही शानदार एपिसोड होने वाला है। सेम एंड 10 रूल क्या होता है वो देखिएगा। जैसे 38 × 32 है, यानी 10 रूल यानी इकाई के अंक का योग 10 होना जरूरी है।
बाकी संख्या सेम। देखो सेम एंड 10, इस बात पर ध्यान दो भाई, सेम एंड 10 यानी इकाई के अंक का योग 10 होना चाहिए, जैसे 8 और 10, बाकी सब सेम होना चाहिए। उसके लिए ऐसी मेथड बनाने वाला हूँ, बिना पेन पेंसिल एक सेकंड में आंसर आएगा। आप कैलकुलेटर यूज करके देखना, उससे जल्दी करोगे, लेकिन इसके लिए ध्यान रखना। जैसे मैं 30 वाली लाइन, 30 से और 40 वाली लाइन में के रूल लिख रहा हूँ कि किन में लगने वाले, जैसे 37 इंटू 33 इसमें ये लगेगा। देखो योग कितना आ रहा है बताओ, एक मिनट में 5 एग्जाम्पल लिखा, जल्दबाजी मत करना भाई, तो हो रहे कि हाँ करके बताओ, अरे भाई इतना भी जल्दी नहीं है, एक बार मैं 5 एग्जाम्पल ले लेता हूँ एक बार, है ना। 35 इंटू 35, 34 इंटू 36 और 31 इंटू 49। अब देखो 30 वाली लाइन है, इसमें कितने कॉम्बिनेशन, इस लाइन में 5 कॉम्बिनेशन लग गए। देखो इकाई का कितना हो रहा है, 10 हो रहा है, इकाई का कितना हो रहा है, 10 हो रहा है, उसमें ये लगे, बाकी क्या सेम। इनको कैसे करेंगे वो देखो, आप इनको डायरेक्ट गुणा करो, 8 दूनी 16, इकाई के अंक को गुणा करो 8 दूनी 16, बाकी देखो दोनों में सेम है, 3 और 3 दोनों में सेम है, तो एक बार एक तरफ डालो, 3 अरे 4, 4 3 12, 1216। एक बार तो मैं आपको समझा रहा हूँ, यदि खुद करोगे तो एक सेकंड भी नहीं लगेगी, तुरंत गुणा करते ही जाएगी, ठीक है। एक बार फिर से देखना, 7 गुणा 3 21, 7 गुणा 3 कितना होगा 21। अब देखो ये 3 ये 3 किधर भी बढ़ा लो, एक बढ़ाओ, देखो 3 में एक बढ़ाओ तो भी 4 आएगा, इधर बढ़ाओ तो भी 4 आएगा। अब गुणा 3 से नहीं 4 से करना है, 4 3 12, 1221। ये इस विधि से इतना जल्दी गुणा आता है, मेरे को तो विश्वास नहीं होता कि गुरुजी गुणा ही गलत बताने है, इतना जल्दी उत्तर आता है, कैलकुलेटर से भी जल्दी, कई को तो विश्वास ही नहीं होता है इतना जल्दी, इनका मतलब गलत है। लेकिन किसमें लगने वाला है इस बात को समझो कि सेम एंड 10 रूल। कई क्या करते हैं कि ये लगा देंगे 34 इंटू 35 5 और 20 4 3 12। लो भाई, अरे भाई कहाँ लगेगा, इकाई का अंक कितना आ रहा है बताओ, 9 आ रहा है। इस बात को समझो, सेम एंड 10 रूल, इकाई के अंक का योग कितना होना चाहिए, 10 होना चाहिए, बाकी सेम होनी चाहिए। एक तो कई ढंग से नहीं सुन रहे, फिर गुणा गलत करेंगे। आजकल क्या होता है, आधे रिश्ते इसलिए खराब हो रहे हैं कि उसने उन सामने वाले की बात ढंग से सुनी नहीं या उनकी बात का अर्थ अलग निकाल लिया। इस पर मुझे एक चुटकुला याद आ गया कि एक महिला बीमार हो गई तो वो डॉक्टर के पास गई। अब डॉक्टर ने बोला कि भाई आपको ना बाहर की चीज़ें बंद करनी पड़ेगी। डॉक्टर ने दवाई लिख दी, बोले 3 टाइम दवाई ले लेना, ये खाली पेट है और आप बाहर की चीज़ एक बार बंद कर दो। अब वो आते समय समोसा पैकिंग करा के लेके आई और घर पर आके समोसा खा रही थी, अंदर अंदर का मसाला।
तो सासू ने कहा अरे बहू ऐसे कौन समोसा खाता है? बोला आपको पता ही नहीं डॉक्टर ने आज बाहर की चीजों के लिए मना किया है, जबकि डॉक्टर का पर्पज अलग था। तो ये मेरी बात समझना नहीं, इसी से है ना हर किसी गुणा में लगा देंगे हर कोई में, और आंसर क्या लगा लेंगे, गलत लगाएंगे। नहीं भाई देखो सेम एंड 10 रूल, इसकी थीम ये है। चलो मैं यहां पर बोल्ड करता हूं ग्रीन, इस बात को याद रख लेना, यानी इकाई का अंक सेम होना, इकाई के अंक का योग 10 होना चाहिए, बाकी सेम होना चाहिए। अब बताओ इनका गुणा कितना आएगा, 5 5 25, 4 3 12, 1225। चलो ये बताओ 6 चौके 24 और 4 3 12, 1224। हाँ इसमें 0 9 आता हमेशा, दो डिजिट। देखो थोड़ी देर पहले 6 चौक 24 दो डिजिट आ रही थी, 5 5 25, 9 1 9, 9 नहीं भाई 0 9 रखोगे, इस बात को विशेष ध्यान रखना, 9 नहीं 0 9 रखोगे, और एक बढ़ाओ 4 3 12, 12 0 9। अब इस मेथड से कंप्लीट दो अंक वाले नहीं निकलने वाले हैं, इस बात को समझो। इकाई के अंक का योग 10 होना चाहिए, बाकी क्या होनी चाहिए सेम। लेकिन आप सोचो 30 वाली लाइन में कितने कॉम्बिनेशन बन गए, 5 बन गए। इनका मतलब ये कैलकुलेशन है काफी ज्यादा काम में आने वाली है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब स्टोवा लगा के देख लेना, कोई भी कैलकुलेशन लेते हैं जैसे 52 इंटू 58, कुछ नहीं लिखना है, 8 दूनी 16, 6 5 30, ऐसे आएगा जैसे आपको उत्तर याद हो। इतनी शानदार मेथड बनाने हो कहीं को तो विश्वास ही नहीं होगा, कैलकुलेटर लगा चेक करेंगे गलत सही है या गलत है, इतना जल्दी उत्तर। ठीक है, और लेता हूं मैं जैसे 54 इंटू 56, पहले हाँ एक बार तो याद ही नहीं रहेगी भाई कि ये किस में मेथड लगेगी, ये अभ्यास से। कई एक दिन की कैलकुलेशन में तुरंत खा बनने की कोशिश करते नहीं हो पाएगा, मैं स्पष्ट बोलूंगा, मैं आपसे झूठे वादे नहीं करने वाला हूं। सब ये बताओ एक दिन की कैलकुलेशन में सब कुछ बेटर हो जाएगा तो लोग 6-6 महीने ये थोड़े परेशान हो रहे हैं। आपको पूरे कितने एपिसोड देखने पड़ेंगे, 30 एपिसोड देखने पड़ेंगे, ठीक है, तब जाके कैलकुलेशन, और उन पर अभ्यास करना पड़ेगा, उन पर अभ्यास करना पड़ेगा आपको। तो अब देखना, बताओ योग कितना हो रहा है, 10 है, बाकी सेम, तो 6 चौके 24, चाहे इधर बढ़ा लो चाहे इधर बढ़ा लो, एक ही बात है। 6 5 में एक बढ़ाया 6, तो 6 5 30, बताओ कितना आ जाएगा, 30 24 आ जाएगा। चलो और एग्जाम्पल लेते हैं, 63 इंटू 67, देखो योग 10 हो रहा है, बाकी सेम है, तो 7 3 21, 7 6 के 42 21 हो जाएगा। ठीक है, एक बार फिर से बता रहा हूं, जैसे 82 इंटू 88, बताओ देखो इकाई का अंक कितना हो रहा है, बताओ 10। रूल का नाम क्या है, सेम एंड 10 रूल। बताओ इनका मतलब क्या हुआ, इकाई का अंक का योग 10 होना चाहिए, बाकी संख्या सेम, तो बाहर वाली गुणा कर दो, 8 दूनी 16, 1 बढ़ाओ 8 1 9, 9 8 72, तो यह हो जाएगा 72 16। एक बार फिर से लिख देता हूं, 8 दूनी 16, 9 8 72, 72 16। ठीक है, चलो और एग्जाम्पल लेता हूं ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। अब मेरे साथ साथ प्रैक्टिस करते रहो, फिर 3 का भी बताऊंगा। अब कईयों के मन में चल रही है तो 2 पर लगती है, नहीं सब पर लगती है। अब देखो कितना आसानी से कर पाओगे, 108 गुणा 102। कई तो 3 अंक वाली देखते ही मन ही नहीं करता, 3 अंक वाले सोचते हैं कोई शॉर्टकट ही मिल जाए तो। देखो ध्यान दीजिए, इनका योग 10 हो रहा है कि नहीं हो रहा है बताओ? इनका योग 10 हो रहा है और बाकी संख्या देखो, बाकी संख्या क्या है बताओ? सेम है, तो डायरेक्ट गुणा करो, 8 दूनी 16, इधर चाहे इधर बढ़ा लो चाहे 10, दोनों 10 है, 10 में 1 बढ़ाओ 11, 11 को 10 से करो 110 16। अब बताओ कितना जल्दी उतर आ रहा है। और मैं तो यहां आपको समझा रहा हूं भाई, यदि एग्जाम में यदि क्वेश्चन करोगे तो इतना टाइम लगाओगे नहीं। 107 गुणा 103 सीधा करोगे 21, 11 इंटू 10 110, आंसर कितना आ जाएगा 110 से 21 आ जाएगा। ठीक है, एक बार फिर आराम से समझाता हूं, उम्मीद है समझ में आया होगा। 104 गुणा 106, देखो बताओ किस में लगेगा रूल, एक बार तो ध्यान में नहीं आएगा, आपको बार बार अभ्यास करना पड़ेगा ताकि याद आने लगेगा। देखो इकाई के अंक का योग कितना हो रहा है 10 है, तो 6 चौके 24, इधर बढ़ाओ तो इधर एक बढ़ा लो 11, तो यह आ जाएगा 110 24 आ जाएगा। ठीक है, और लेते हैं 124 इंटू 126, देखो 6 इंटू 4 बताओ 24, अब क्या होगा 12 इंटू 13, एक बढ़ा के गुणा चाहिए, 12 है इधर भी 12, तो 12 में एक बढ़ाओ 13, 13 इंटू 12, 13 को 12 से करने की मेथड एक बार मैं कर देता हूं उनको गुणा, यह होगा 130 26 156, तो 156 है 24। अब कई बच्चों के मन में क्वेश्चन आ कि 12 इंटू 13 कैसे करें, इनके लिए मैं आगे वीडियो लेके आ रहा हूं, आपको बता रहा हूं 30 प्लस वीडियो ऐसे कैसे होंगे कि ये भी बताऊंगा। एक बार वैसे बताता हूं, इनको डायरेक्ट गुणा कर लो, 13 इंटू 2 26, 13 कम 13 और 2 हासिल थी 15, 115 सॉरी 156 हो गया, तो 156 24 आ जाएगा। ठीक है, जैसे एक तरीका और है 12 गुणा 13 करने का, 12 गुणा 13 मैं आगे बताऊंगा। 12 गुणा 13 को 13 को लिख सकते हैं 12 प्लस 1, यानी 12 के स्क्वायर में 12 जोड़ो तो 12 का स्क्वायर 144 और 12 156। जैसे 15 इंटू 16 मुखी करना है तो 15 का स्क्वायर प्लस 15, 15 का स्क्वायर 225 प्लस 15, बताओ 240 हुआ कि नहीं हुआ। 21 इंटू 22 गुणा करना है डाइट, तो 21 का स्क्वायर 441 और 21, 441 और 21 कितना आ जाएगा 2 6 462 आ जाएगा। ठीक है, चलो और एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे 152 इंटू 56, पहले तो ये बताओ सेम एंड 10 रूल लगेगा नहीं लगेगा, हाँ या ना कमेंट भर जाने चाहिए।
देखो इकाई का अंक योग कितना हो रहा है बताओ, 10 हो रहा है, और बाकी संख्या क्या है, सेम है, तो ये रूल लगेगा। तो 8 दूनी 16, 15 में 1 बढ़ाओ 16, तो 15 इंटू 16, इनको गुणा करते हैं 16 5 80, 240 हो जाएगा। तो ये हो जाएगा 240 16। देखो कितना बड़ा क्वेश्चन है, आसानी से हो रहा है। 15 गुणा 16 की आगे बताऊंगा भाई, ये इसमें नहीं एक, ठीक है, टोटल एक दूसरे से कनेक्टेड होंगे। अब 15 इंटू 16 की भी ट्रिक है, 15 का स्क्वायर में 15 जोड़ो, 15 का स्क्वायर 225 प्लस 15 240 हो जाएगा, तो ये 240 16। अब बताओ कितना जल्दी आंसर आ रहा है। अब बताओ यदि ये किसी के सामने क्वेश्चन आ जाता कि 213 इंटू 217, कितना कितना टाइम लगता है कैलकुलेटर में भी 1 2 3 4 5 6 7 1 बराबर 8 बटन दबाओगे तब जाके आंसर है आएगा। बहुत जल्दी करने वाले हैं, बताओ कैसे होगा, कोशिश करो। 7 गुणा 3 कितना होगा, 21। अब 21 इंटू 22, 21 का स्क्वायर 441 प्लस 21 2 6 4, तो यह आ जाएगा 462, 462 21 आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, बहुत ये लेते हैं जैसे 418 गुणा 412, मैं रेंडमली लिख रहा हूं, कोई याद करके नहीं लेके आया हूं भाई। मैंने रूल ये बता दिया कि रूल किस में लगने वाला है, इकाई का अंक का योग 10 होना चाहिए, बाकी सेम होना चाहिए, बाकी क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। तो अब करते हैं इनको गुणा, दिमाग में करो, 8 दूनी 16, अब 41 इन एक बढ़ा के गुणा करना है, तो 41 को 42 से मौखिक करो, 1681 और 41, 2 12, ये 17, 1722, तो 1722 16। ठीक है, अब कई बच्चों की ये दिक्कत आई है, मुझे अच्छे से ध्यान है क्या दिक्कत आई है, ये तो कर लिया 8 दूनी 16, लेकिन 41 इंटू 42 का शॉर्टकट नहीं कर पाए। इनका मैं अगले वीडियो में बताने वाला हूं। अगले वीडियो में ये आएगा 41 गुणा 42 अलग संख्या को कैसे फास्ट करें। एक बार मैं बताता हूं, 42 को हम लिख सकते हैं 41 प्लस 1। मैं कमिटमेंट कर रहा हूं, आप 90% कैलकुलेशन आप कैलकुलेटर से फास्ट कर पाओगे, सभी नहीं कर पाओगे, कैलकुलेटर से भी बहुत जल्दी कर पाओगे। तो 41 का स्क्वायर 1681, 41 से कम 41, तो इनको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, 1722 और 16 आ जाएगा। चलो और एग्जाम्पल लेते हैं, 452 इंटू 458। अब देखो 8 दूनी 16, ठीक है। अब होगा क्या होगा बताओ, एक बढ़ा के गुणा 45 इंटू 46, 45 को 46 से करो, 45 का स्क्वायर 20 25 प्लस 45, 10 6 1 7 21, 2170 हो गया। ठीक है, सॉरी ये 20 70 हो गया यहाँ पर, तो ये हो जाएगा 20 70 और 16। देखो भाई 2-3 सेकंड तो लगेगी भाई, देखो कितना 3-3 अंकों का गुणा, आप सोचो कितने अंक का गुणा है, 3-3 अंक का। अब देखो और मैं आपको समझा रहा हूं, मैं आपको बताता हूं, एक स्टूडेंट किसी को दूसरा समझाता है तो 5-7 सेकंड लग जाते हैं, लेकिन खुद करता ना तो पूरा फोकस उसी कैलकुलेशन पर आता है। मैं मेरा बता रहा हूं कि मैं इस कैलकुलेशन को करूंगा तो सिर्फ 1 सेकंड ले रहा हूं, लेकिन मैं यहाँ एक्सप्लेन भी करना होता है, क्यों आपको समझाना भी होता है, तो टाइम लग रहा है। जैसे अब बताओ 993 इंटू 997 ले लिया, बताओ 7 3 कितना होगा 21, 1 बढ़ाया 100, 100 को 99 से करो यानी 9900, तो बताओ कितना आ गया 9921। और लेते हैं जैसे 992 इंटू 998, फटाफट बताओ 8 दूनी 16, 1 बढ़ाओ 100, 100 को 9 से करो 9900, बताओ कितना हो जाएगा 9916 आ जाएगा। अब हम सब मिलके प्रैक्टिस करते हैं। अब मैं आपके लिए एग्जांपल मेरे साथ साथ बताते जाओ, ठीक है, इनका आंसर है क्या होगा। पहला एग्जांपल बताओ, एक बार छोटे से शुरुआत करते हैं, 22 इंटू 28, फटाफट आंसर भर दो, कमेंट बढ़ जाना चाहिए भाई। अब यहां पर 10-10 सेकंड नहीं लगनी चाहिए। हाँ, दूसरा 24 इंटू 26, कुछ एग्जाम्पल लेके आ रहा हूं, 33 इंटू 37, 34 इंटू 36, 41 इंटू 49, 44 इंटू 46, 54 इंटू 56, ठीक है। चलो बताओ 8 दूनी 16, 3 दूनी 6, ये लेते हैं 24, एक बढ़ा के गुणा, देखो इनको तो डायरेक्ट गुणा कर दो, इधर बढ़ाओ तो इधर एक बढ़ा के गुणा करना है, तो 624। ये बताओ 7 3 21, 4 3 12, 12 21, 6 चौके 24, 4 3 12, 12 24, 9 एकम 9, 9 नहीं 0 9, 5 चौके 20, 6 चौके 24, 5 चौके 20, ठीक है, 6 चौके 24, 6 5 3। हासिल उसिल आप देख लेना भाई। देखो मैं रेंडमली फटाफट क्वेश्चन बना रहा हूं और आपको बता रहा हूं, कोई छोटी मोटी हासिल हो तो वो आप देख लेना। रूल बता दिया, रूल क्या था, जैसे एक बार 122 इंटू 128 है, इकाई के अंक का योग 10 होना चाहिए, बाकी सेम होना चाहिए। 8 दूनी 16, इधर बढ़ाओ 13 इंटू 12, 144 और 12 156, 156 है और कितना हो जाएगा 16 हो जाएगा। जैसे 191 इंटू 199 लास्ट एग्जाम्पल है, तो 0 9 ये 20 गुनी दूनी 38, 380, ठीक है, 380 0 9, ठीक है। सभी को आप धन्यवाद अपना मूल्यवान समय देने के लिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं अब।